हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस क्लास में जो है, पिछली क्लास में हमने अपना जो पोस्ट का पेज था वो हमने कंप्लीट कर लिया था। तो इस क्लास के अंदर जो है हम अपना Contact Us का पेज बनाएंगे। ये मेरी डेमो साइट है जो हमने ऑलरेडी क्रिएट कर ली हुई है। तो वो किस, कुछ इस तरीके से होगा हमारा Contact Us का पेज, ठीक है। तो इस तरीके इसको डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले तो हम अपनी कोडिंग में जाते हैं और वहाँ पर जाके इसकी स्टाइलिंग करते हैं। यहाँ पे जो है हम अपना पहले तो क्रिएट करेंगे Contact Us का पेज। तो ये मेरी कोडिंग है, यहाँ पे जाता हूँ और सेम इंडेक्स का जो पेज था, यहाँ से css को मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ, इमेजेस को भी मिनिमाइज़ कर लेता हूँ और इस इंडेक्स के पेज को मैं पूरे को कॉपी करता हूँ यहाँ से और यहाँ पर एक न्यू पेज क्रिएट करता हूँ contact us dot H T M L और इसमें आके सारा कोड पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पे जो चीज़ मुझे नहीं चाहिए वो है एट कॉलम का जो डाटा है वो नहीं चाहिए मुझे, यानी कि यहाँ पर जो पोस्ट वगैरह की हेडिंग थी ये सारा कुछ मुझे नहीं चाहिए। यहाँ पे आके इसकी सेटिंग करते हैं हम। यहाँ से मैं सारा अरेज करने लगा हूँ डाटा। यहाँ से ये हमारा एट कॉलम का सारा डाटा जो है ये मुझे नहीं चाहिए। इसमें ना मुझे स्लाइडर चाहिए, ना पोस्ट वन चाहिए, ना पोस्ट टू चाहिए, ना ही पोस्ट थ्री, और पेजिनेशन भी नहीं चाहिए। तो ये सारा डाटा जो है मैं इसमें से अरेज कर दूंगा। आ, ये हमारी साइड बार है, इसको भी सॉरी स्लाइडर है, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। और अपना इसको पेज को मैं यहाँ पे आके अपने ब्राउज़र में चेक कर लेता हूँ एक दफ़ा Contact Us के पेज को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अब ये साइड जो है हमारे पास खाली है। इसके अंदर अब हमें अपना सा, सारा काम करना है। तो यहाँ पर ही इसी के अंदर रहते हुए मैं एक डिव बनाऊंगा रो की, और इसके अंदर मैं डिव बनाऊंगा M D sorry column M D twelve, twelve की ही दो डिव्स बना लूँगा मैं। ठीक हो गया। तो ये हमारी दो डिव्स बन गई, ठीक है। इसके अंदर जो है हम अपना वो लिखेंगे, मैप लगाएंगे। तो मैप लगाने के लिए सबसे पहले तो हम मैप को लेकर आते हैं, उसका कोड लेकर आते हैं। तो उसके लिए हम एड मैप डॉट नेट की साइड पर जाते हैं, एड मैप डॉट नेट। यहाँ पे आप उसका टाइटल दे सकते हो अपना, जो भी आप देना चाहते हो, होगा वाला लाहौर। और यहाँ पे स्ट्रीट, यहाँ पे आप अपना एड्रेस दे सकते हो, हाउस नंबर या जो भी office number, office number six, street number one, Hajipura, सलामतपुरा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर आ जाएगा। इस तरीके से जिप कोड आपका आ जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा लाहौर। बस ये चीज़ आ गई हमारी। हम यहाँ से विड्थ और हाइट भी जो है वो इसकी सेट कर सकते हैं, लेकिन इसको हम वहाँ पे जाके एडिट कर लेंगे अपनी कोडिंग में। यहाँ से हम सिर्फ इसका कोड हासिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये कोड आ गया, इस सारे को कॉपी करते हैं और अपनी कोडिंग में लाकर पेस्ट कर देता हूँ मैं ये कोड। यहाँ पर आ गया। सेव करने के बाद जब इसको ब्राउज़र में चेक करूँगा मैं अपने, तो ये कुछ इस तरीके से शो होगा। ये इस तरीके से शो हो रहा है। अब इसकी विड्थ जो है पूरी पूरे के लिए करनी है, तो यहाँ पे इसकी जो विड्थ दी हुई है यहाँ पर 520 पिक्सल, इसको मैं 100% कर दूंगा। और यहाँ पर एक अगेन दी होगी विड्थ ये भी, तो इसको भी मैं 100% कर दूंगा। सेव करके जब यहाँ पे आके ब्राउज़र में इसको रिफ़्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमारे पास ये पूरे पेज के ऊपर आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ है कि जब ये थोड़ी देर के बाद ना यहाँ पर एक लिंक शो करना शुरू कर देगा, वो होगा कि Google map on my website, तो वो मुझे नहीं चाहिए। तो उसका तरीकाकार क्या है कि मैं यहाँ से आके इसको अरेज कर दूंगा, लेकिन ये एक एरर जनरेट कर देगा कि आपका गूगल मैप जो है वो सही नहीं है, वो इसलिए लोड नहीं हो रहा। तो हम यहाँ पर जो है टेक्स्ट नहीं डालने के लिए, अगर मैं स्पेस भी डालूंगा तो भी ये एरर जनरेट करेगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसी के अंदर रहते हुए आल्ट 0160 लगाऊंगा। इसको सेव करेंगे और उसके बाद जब हम इसको अपने ब्राउज़र में चेक करेंगे तो यहाँ पर एरर नहीं आएगा और यहाँ पे टेक्स्ट भी नहीं आएगा। ठीक है, यहाँ पे टेक्स्ट इन्होंने देना था हमें, अगर थोड़ी देर के बाद यहाँ पे टेक्स्ट आ जाना था खुद ब खुद, तो हमने वो अरेज करने के लिए ये चीज़ लगाई है। अब इसके नीचे जो हमने एक और 12 कॉलम का बनाया हुआ था एक डिव, इसके अंदर जो है हमारा फॉर्म आएगा। तो यहाँ पर फॉर्म क्रिएट कर लेता हूँ मैं, ठीक है। और फॉर्म के अंदर जो है रहते हुए मुझे एक डिव चाहिए जिसका नाम मैं रखूँगा फॉर्म ग्रुप। ये उसकी एक बिल्ट इन क्लास है bootstrap की, और इसके अंदर जो है मैं रहते हुए अपना लेबल और इनपुट टाइप लगाऊंगा। यहाँ पर आ जाएगा label, label for full name, और यहाँ पर लेबल के नीचे यहाँ, यहाँ पे लिख देता हूँ फुल नेम, और इसी लेबल के नीचे जो है बिल्कुल मैं इनपुट टाइप शुरू कर देता हूँ जिसका नाम टेक्स्ट ही होगा, और आईडी जो होगी फुल नेम की होगी, और इसमें एक क्लास लगाऊंगा जो कि पीएच bootstrap की बिल्ट इन क्लास होगी, और उसका नाम है फॉर्म कंट्रोल।
ठीक है, सेव करके इसको एक दफ़ा अपने ब्राउज़र में चेक कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से शो हो रहा है। अभी मैंने इसकी सेटिंग नहीं की, हम इसकी सेटिंग करेंगे। तो ये हमारी हो गई, एक बन गया हमारा इनपुट फील्ड। इसके अंदर एक मैं और चीज़ ऐड कर देता हूँ, एक और एट्रीब्यूट ऐड कर देता हूँ प्लेस, प्लेस होल्डर का। और प्लेस होल्डर के लिए भी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फुल नेम, और इसी डिव को मैं कॉपी कर लेता हूँ और अगेन पेस्ट करता हूँ। अपनी डेमो साइट देख लेते हैं हम। तो डेमो साइट में मैंने फुल नेम, ईमेल और वेबसाइट पूछी हुई है। तो यहाँ पर ईमेल के लिए आ गई है, वेबसाइट, मैसेज और नीचे जो है वो हमारा सबमिट बटन आ जाएगा। तो उसके लिए यहाँ पर जो है मैं ईमेल लिख देता हूँ और यहाँ पर भी ईमेल, और यहाँ पे बेशक आप टेक्स्ट ही रहने दें, और यहाँ पर प्लेस होल्डर में भी आप ईमेल एड्रेस लिख लें। और उसके बाद यहाँ पर जो है फुल नेम की बजाय यहाँ पर आएगा हमारी वेबसाइट, और नीचे जो है आईडी में भी हम वेबसाइट लिख देते हैं, और यहाँ पर फुल नेम की जगह पर वेबसाइट। और इनके ऊपर जो है ये क्योंकि लाजमी है तो इनके ऊपर हम स्टार भी दे देते हैं ताकि ये शो करे कि ये स्टार वाली वैल्यू जो है वो मस्ट है, वेबसाइट मस्ट नहीं है हमारे लिए। और प्लेस होल्डर में मैं वेबसाइट लिख देता हूँ। और नीचे आ जाता है हमारा दूसरी फील्ड आ जाती है, उसके लिए हम बाद में सेटिंग करते हैं। पहले अपने ब्राउज़र में हम इसको चेक कर लें जो हमने ऑलरेडी बना चुकी है। तो यहाँ पे फुल नेम, ईमेल, वेबसाइट और नीचे आ गया फिर फुल नेम, और इसको हम एडिट करेंगे। इसका नाम मैं रख दूंगा मैसेज, और यहाँ पर भी मैसेज ही लिख दूंगा फॉर की आईडी में। और यहाँ पर अब जो है मुझे इनपुट टाइप नहीं चाहिए बल्कि टेक्स्ट एरिया चाहिए, तो यहाँ पे भी टेक्स्ट एरिया क्रिएट करूँगा। और इसका नेम भी मुझे नहीं चाहिए, इसको मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। आईडी जो है वो इसकी मैसेज ही रहेगी, क्योंकि आईडी वो देते हैं जो हम फॉर के लिए यूज़ कर रहे हैं। कॉलम और रो फिलहाल यही रहने देता हूँ और इसको एक क्लास दे देता हूँ जो कि हमने ऊपर सबको दी हुई है फॉर्म कंट्रोल की, और इसमें प्लेस होल्डर एक दे देता हूँ।
प्लेस होल्डर के अंदर मैं दे देता हूँ your message should be here. Save करके यहाँ पे प्रीव्यू चेक कर लेते हैं तो ये कुछ इस तरीके से हमारे पास नज़र आएगा। ठीक है, अब इसके नीचे हमारा बटन आएगा, सबमिट बटन। तो इसके नीचे बिल्कुल टेक्स्ट एरिया के ये डिव के नीचे जो है मेरा सबमिट बटन आएगा। तो यहाँ पे मैं इनपुट जो है वो दूंगा और इसको देने के बाद यहाँ पे सबमिट लिख दूंगा और यहाँ पे नेम जो है इसका सबमिट ही आ जाएगा और वैल्यू इसकी भी सबमिट ही लिख दूंगा। वैल्यू वो होती है जो हमें वहाँ पे शो होनी होती है। और इसको एक क्लास दे दूंगा मैं button B T N primary. Save करके अपने ब्राउज़र में यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे ये बटन भी आ गया। अब इसकी थोड़ी सी सेटिंग करनी है, तो सेटिंग करने के लिए मैंने जो यहाँ पे 12 नंबर का कॉलम दिया हुआ था इसी के अंदर एक और क्लास अप्लाई कर देता हूँ, कॉन्टैक्ट फॉर्म। सेव करके स्टाइलिंग में आते हैं और कॉन्टैक्ट फॉर्म के अंदर मौजूद जितना भी डाटा है उसकी अब स्टाइलिंग करेंगे। हम ये मीडिया क्यूरी से पहले आ जाते हैं और फुटर के बाद जो है कॉन्टैक्ट फॉर्म को कैच करता हूँ और उसकी सेटिंग करता हूँ। बैकग्राउंड वाइट आ जाएगी और पैडिंग 25 पिक्सल। अब हमने ब्राउज़र में चेक करते हैं इसको किस तरीके से शो हो रहा है, तो ये इस तरीके से हमारे पास शो हो रही है। ठीक है, टॉप से और बॉटम से जो पैडिंग है वो ज़्यादा कर देते हैं, तो ये लेफ़्ट और राइट से इतनी रहेगी और ये थर्टी फाइव पिक्सल जो है टॉप और बॉटम से आ जाएगी। ये चीज़ ठीक हो गई। अगर थर्टी फाइव कम है तो फिफ्टी पिक्सल करके देखते हैं। ये चीज़ टॉप और बॉटम से ये फिफ्टी पिक्सल हो गई और लेफ़्ट और राइट से ये ट्वेंटी फाइव पिक्सल है। अगर इसकी हम ज़ीरो करते हैं तो चेक करते हैं कि क्या होता है। यहाँ पे पैडिंग बिल्कुल भी नहीं आ रही, सो सही नहीं लगेगा। तो 25 पिक्सल आई थिंक बेस्ट है। और इसके अलावा जो है हमारे पास इसकी क्या स्टाइलिंग रहती है। अच्छा, एक और चीज़ हम ऐड कर लेते हैं अपनी Contact Us के फॉर्म के अंदर। यहाँ पर जो हमने ये फॉर्म क्रिएट किया हुआ है, इससे पहले ही जो है आ, हम एक एच वन का भी टैग क्रिएट कर देते हैं आ, या एच टू का कर लेते हैं। और एच टू फॉर्म के अंदर लिख देता हूँ मैं कॉन्टैक्ट फॉर्म।
और इसके आगे जो है वो एच आर का एक टैग लगा देते हैं और ये कुछ इस तरीके से हमारे पास शो होगा। ठीक है, ये हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म भी आ गया। ठीक है, तो ये हमारी सारी स्टाइलिंग हो चुकी है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी समझ आई है। तो हमारा Contact Us फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो चुका है, पेज जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होती है नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।